नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। देखिएगा, एक मेल हथेली हमारे पास है और सबसे पहले जब हम हथेली को देखते हैं तो इसका आकार हमें दिखाई दे रहा है और इसका जो आकार बनता हुआ यहाँ पे दिख रहा है, हथेली का आकार पूरी तरह से आयताकार हथेली है। और मैंने पहले की वीडियोज में भी बताया है, अगर व्यक्ति की हथेली आयताकार होती है तो निश्चित ही जो है मस्तिष्क से या कहें हम बोलने से ऐसे लोगों का ज़्यादा कार्य चलता है अपने करियर के मामले में। शारीरिक मेहनत ऐसे लोगों को थोड़ी सी कम करनी पड़ती है। और इसको देखना हो तो मस्तिष्क रेखा भी इसी और जो है इशारा कर रही है। जो मस्तिष्क की लकीर है वो मस्तिष्क की लकीर निर्विरोध रूप से यहाँ पे ऊर्ध्व चंद्रमा पे संपन्न हो रही है और ये बहुत अच्छी है। ये व्यक्ति की जो है बौद्धिक स्तर को बताता है। ये बता रहा है कि करियर का मामला जो रहेगा वो बोलने से या मस्तिष्क से कार्य करने से करियर आपका अच्छा चलेगा। आपको शारीरिक मेहनत थोड़ी सी कम जो है करियर में करनी पड़ेगी। मस्तिष्क रेखा बता रही है कि विवेकवान व्यक्तित्व है आपका। आप अपने विवेक से हर समय कुछ न कुछ अच्छी योजनाएँ बनाते हैं, अच्छा सोचते हैं और उन योजनाओं पे अमल करने वाला व्यक्तित्व भी आपका है। जिस फील्ड में भी आप काम करते हैं अपने मस्तिष्क का प्रयोग करते हैं। यही चीज आपकी बीच की उंगली, जिसे हम कर्म की उंगली कहते हैं, मध्यमा, ये भी बता रही है। ये पूरी तरह से आपकी जो है बृहस्पति की उंगली की तरफ झुकाव ले रही है। ऐसा व्यक्ति दौड़ भागे का काम थोड़ा कम करता है और अगर करता भी है तो उसमें भी दिमागी काम ज़्यादा होता है। इस चीज़ के और जो है ये इशारा कर रही है, ये बहुत अच्छी है। और यहाँ पे अगर हम अंगूठे को देखते हैं तो एक नज़र में आपका अंगूठा बता रहा है कि आप जो है एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाले लोगों में से एक हैं और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील भी हैं, लेकिन तार्किक हैं और ये जरूरी भी है आपका तार्किक होना। हर विषय पर तर्क आप अच्छी तरह से करना जानते हैं और तर्क करते भी हैं। ये आपकी हथेली का अंगूठा बता रहा है।
लेकिन अंगूठा एक चीज और बता रहा है, अगर अंगूठा इस प्रकार से हो जैसे आपका है, ये तो ठीक है कि सुखद जीवन की जीने की चाह रखता है ऐसा व्यक्ति, इसके लिए प्रयत्नशील भी रहता है, तर्क करना भी बेहतरीन जानता है, इच्छा शक्तियाँ भी व्यक्ति की बहुत अच्छी होती हैं। लेकिन जब अंगूठा इस प्रकार से हो, हल्का भी, तो ये जीवन काल में संघर्ष को दिखाता है, ये जीवन काल में कई बार धन हानि को दिखाता है। और ऐसे जो व्यक्ति होते हैं उनको व्यवसाय बड़ा सोच समझकर करना चाहिए होता है। चाहे कोई भी व्यवसाय करे ऐसे व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति को व्यवसाय बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए। कई बार अगर इस प्रकार का अंगूठा है आपका तो ये निश्चित रूप से व्यवसाय में नुकसान को दिखाता है। यदि ऐसे व्यक्ति व्यवसाय करते हैं तो ठीक है, जैसे आपके माइंड की रेखा है, जैसे आपकी हथेली है, ये अच्छा है व्यवसाय के लिए, लेकिन पार्टनरशिप ऐसे लोगों को नहीं फबता है। लेकिन अब समय आ गया है, जो आपकी उम्र लिखी हुई है, इस उम्र से जो है कहीं ना कहीं आपको अच्छी चीज़ें देखने को मिलेंगी। अभी और भी कुछ बहुत बड़ी चीज़ें हैं हथेली में, वो मैं बता रहा हूँ और उसका मैं उपाय भी दे रहा हूँ। अगर आप उपाय नहीं करेंगे एक प्रैक्टिकल रूप से, तो निश्चित रूप से आपको उसका पूरा फायदा नहीं मिलेगा। जिस प्रकार से आप जिस हिसाब से बिजनेस कर रहे हैं, कहीं ना कहीं अड़चने, दिक्कतें और कहीं ना कहीं उस चीज़ को पूर्णता पे ना जाना, ये रेखाएं बता रही हैं। लेकिन अंगूठे की बात करें तो पार्टनरशिप में ज़्यादा जो है चलने वाला नहीं है। आपका अंगूठा साफ कह रहा है, बिल्कुल सुथरा कह रहा है कि पार्टनरशिप में अगर करेंगे तो जो है कुछ नहीं जमने वाला। अभी कर भी रहे हैं तो धीरे धीरे आप जो है अलग करने की कोशिश करें। पार्टनरशिप में तो कुछ है ही नहीं, बिल्कुल क्लियर आपका हथौल अंगूठा बता रहा है। दूसरी बात, एक बात का ध्यान रखिएगा, जैसा आपका अंगूठा बता रहा है कि खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा। जब आप अत्यंत मेहनत कर लेंगे, अच्छी खासी मेहनत करेंगे, तभी धन आएगा। सहजता से, सरलता से धन आने की उम्मीद बहुत कम आपका अंगूठा बता रहा है। खासकर जीवन में धन कमाने की जो स्थिति है, ऐसा अंगूठा हो तो लेट बनाता है ये। धन कमाने की स्थिति ऐसे में लेट बनती है। हाँ, बयालीसवें वर्ष की आयु से थोड़ा थोड़ा ठीक होने बैठ जाता है और छप्पन वर्ष की आयु के बाद तो बहुत अच्छा समय, गोल्डन समय ऐसे लोगों का कहा जाता है, कहलाता है, होता है, ये निश्चित है।
अब बयालीसवें वर्ष से थोड़ा थोड़ा ठीक है, क्या फल मिल रहा है, ये दिखाएँगे आपकी हथेली की रेखाएँ क्या कह रही हैं। अगर नहीं मिल रहा है तो क्यों नहीं मिल रहा है, जबकि बयालीसवें वर्ष के बाद से जो है अच्छी खासी जो है चीज़ें मिलनी शुरू होनी है। जैसे अंगूठा है, अंगूठे में एक चीज़ और है, ये इच्छा शक्तियाँ बहुत अच्छी हैं, तर्क शक्ति मैंने बता दिया, तार्किक है, और यहाँ पे जो है एक शानदार यव का साइन बना हुआ दिखाई दे रहा है, ये भी बहुत अच्छा है। ये व्यक्ति को भावुक तो जरूर बनाता है, नाजुक हृदय का इंसान बना लेता है, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसे लोगों को निश्चित रूप से, अगर पूर्ण रूप से है जैसा आपका है, निश्चित रूप से जो है अपने घर की प्राप्ति होती है, अपने घर का सुख मिलता है अपने कमाए हुए पैसों से, और अच्छी अच्छा खासा जो है घर मिलता है, एक लग्जरियस टाइप का। निश्चित रूप से अपने जीवन काल में, ये नहीं है कि जो है शुरुआती ही में मिल जाए, खूब मेहनत के बाद मिलता है, लेकिन अच्छा खासा घर मिलता है, घर का सुख बहुत सुंदर मिलता है। किसी कारणवश एक परसेंट ऐसे लोगों को अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख यदि न मिला तो किसी के सहयोग से या पैतृक संपत्ति का लाभ मिलेगा, लेकिन ये निश्चित है ऐसे लोगों को जो है अपने घर का सुख मिलता ही मिलता है। ये आपका अंगूठा यहाँ पे बता रहा है। अब एक चीज जरूर है आपकी हथेली में, देखिएगा, थोड़ा ध्यान से देखिएगा इसको। एक तो आपकी करियर और धन की रेखा जो मुख्य होती है, यहाँ तक जाके एकाएक यहीं पे रुक रही है, फिर यहाँ से थोड़ा जाके फिर यहाँ पे ये काट रही है और यहाँ पे हृदय रेखा में ये रुक रही है। देखिएगा, जब हृदय रेखा इस प्रकार से चलती है और आपकी इन दोनों उंगलियों के बीच में गैप रहता है, तो ये जीवन काल की ये गैप जो है, ये जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में तीन चीजों में से एक चीज रखता है। या तो धन के मामले में संघर्ष रहता है, या तो व्यक्ति जो है धन के महत्व को नहीं समझ पाता है, या तो खर्चीला स्वभाव रहता है। इन तीन चीजों में से पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में ये चीज रहती है। और उसके बाद जिस प्रकार से ये मस्तिष्क रेखा पे एकदम रुक रही है, तो कहीं ना कहीं जो है व्यक्ति जल्दबाजी में या कुछ ऐसा हो जाता है कि गलत फैसले ले लेता है और उस गलत फैसले के कारण स्वयं के विकास को अवरुद्ध कर लेता है। इस बात की शंकाएँ ज़्यादा रहती हैं, संभावनाएँ ज़्यादा रहते हैं करियर और धन के मामले में। दूसरी बात, जिसकी इस प्रकार से रेखा जारी हो और कभी जो है वो हृदय रेखा पे मिल रही हो, कभी वो मस्तिष्क रेखा पे मिल रही हो, कभी उसको कोई रेखाएँ काट रही हो, तो करियर और धन के मामले में हमेशा उतार चढ़ाव रहता है, हमेशा पूर्णता नहीं आ पाती है। अगर कहें जैसे बिल्कुल खिचड़ी पक गई है, खाने ही वाले हैं, तभी जो है अड़चन आ जाएगी, सब कुछ बन जाता है, काम पूरा बन जाता है, बस इंतजार रहता है कि साइन हो और जो है बस आने ही वाला है पैसा, बस अब उछाल लगने वाले हैं। अभी तक जो संघर्ष झेला है, अभी तक जो चीज़ें की हैं, बस ये काम होने वाला है, कल शाम को ये काम हो जाएगा और हम जो है इस चीज़ से निवृत्त हो जाएगा और अब अच्छा समय आ जाएगा। अब जो मेरी योजनाएँ हैं वो कार्य करने बैठ जाएँगे, उनको मैं प्रोग्रेस रूप में ले जाऊँगा। बहुत सारी चीज़ें परफेक्ट हो जाती हैं, बहुत बड़ी-बड़ी ढीलें आ जाती हैं ऐसे लोगों के पास, बहुत उछाल में करियर जाने बैठ जाता है, लेकिन एकाएक कुछ ऐसी अड़चने आ जाती हैं कि वो काम नहीं हो पाता है। लक्ष्मी आपके पास आ गई, आपको शो हो रहा है कि बस आने वाली है, लेकिन वो रूठ के पीछे मुड़ जाती है। ऐसे लोगों के कामों में हमेशा अड़चन आती है और जितनी भी मेहनत की होगी वो सारी खाक हो जाती है, कभी भी पूर्णता नहीं मिलती है। जो मनी कहें करियर और धन के मामले में ये कहीं ना कहीं जो है पूर्णता नहीं देती है। कई बार काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, सब काम हो जाता है लेकिन उसके बाद रह जाता है। कई बार जो है मनी बड़ी बड़ी ढीलें ऐसे लोगों के पास आ जाती है, बहुत बड़ी बड़ी, बहुत बड़ी, कभी तो सपनों से भी बड़ी ढीलें आ जाती है, लेकिन और वो काम भी चलता है। ऐसा लगता है बस इस बार तो होने ही वाला है, इस बार तो ये अगर हो जाए तो बाकी सारी चीज़ें अपने आप हो जाएंगी, पर नहीं होता है वो। इसका कारण आपकी करियर और धन की रेखा है जो स्टेबिलिटी नहीं दे रही है, विशेषकर धन और करियर। करियर स्टेबल रहता है, ये होता है यही काम करना है, इसी काम को आगे बढ़ाना है, इसमें महारत हासिल है, लेकिन उसमें जो है जो धन कमाने की चीज़ें हैं, जिससे धन आना है, वहाँ पे बात अटक जाती है, वो स्टेबिलिटी नहीं हो पाती है, वहाँ पे अस्थायित्व तो नहीं आता है कि निरंतर आ रहा है, काम हो रहे हैं। चलो अगर एक काम हो, दो काम न भी हो, फिर तीसरा काम हो तो व्यक्ति का चल जाता है, लेकिन ये इस चीज़ को नहीं बताती है। बहुत लंबे टाइम तक इंतजार कर रहा है व्यक्ति, फिर एक काम आ रहा है, दो चार काम आ रहे हैं, बस उसमें दो तीन होने वाले हैं, एक नहीं होने वाला है, ये भी रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो भी धीरे धीरे खिसक जाती हैं चीज़ें। तो ऐसी जो करियर की और धन की रेखा है, ये इस चीज़ को बताती है। इसका मैं आपको एक शानदार उपाय दूंगा और बहुत जल्दी जो है वो इस चीज़ को जो है ठीक करेगी। अब सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे एक और है, जिन ये सभी चीज़ों को जो है ये चीज़ें ख़त्म कर रही हैं।
क्योंकि अंगूठा जिस प्रकार से है, समय आ गया है कि चीज़ें आपके जीवन में बहुत अच्छी होने वाली हैं। लेकिन पूरी हथेली में आप देखो तो छिन्न भिन्न अवस्था में बहुत सारी रेखाएँ हैं, अनगिनत रेखाएँ जिसे कहते हैं। और करियर और धन के रेखा को देखे लगातार जो है छोटी छोटी अनगिनत रेखाएँ काट रही हैं, लगातार काट रही हैं। ये देखो, सारी रेखाओं को लगातार ये रेखाएँ काट रही हैं, नाड़ी रेखाएँ। ये रेखाएँ जो है अच्छी नहीं मानी जाती हैं। ये रेखाएँ हैं, ये समझ लीजिएगा, ये व्यक्ति के जीवन के वर्तमान समय को बताती हैं। जब हमारे माइंड में कोई उलझन रहती है, कोई चिंता रहती है, हमारे जीवन में कोई संघर्ष रहता है, हमारी आर्थिक स्थिति कमज़ोर रहती है, तो ये रेखाएँ हथेली में उभरती हैं। ये रेखाएँ बताती हैं कि जीवन में ये चल रहा है। ये ज़्यादातर हमारे आर्थिक स्थिति को, हमारे संघर्ष को, हमारी मन की उलझन को बताती हैं। और जब ये रेखाएँ किसी भी व्यक्ति की हथेली में उभर कर आने बैठ जाए तो जीवन में संघर्ष शुरू हो जाता है। जीवन में कन्फ्यूजन, जीवन में दुविधा और जीवन में जो है कहीं ना कहीं आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी प्रोग्रेस है, वो तीव्र गति से रुकनी शुरू हो जाती है, उतार चढ़ाव चलना शुरू हो जाता है, आपके काम अटकने शुरू हो जाते हैं और आर्थिक रूप से जो है ये आपको कमज़ोर करने का कार्य करती है। कई बार जो है कर्जा भी ऐसे लोगों के ऊपर चढ़ जाता है। निश्चित है ये रेखाएँ देती हैं और तनाव की स्थिति भी व्यक्ति के जीवन में आ जाती है, फिर रिश्तों पर भी इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ता है। और ये रेखाएँ जब अपना घर करती हैं तो ढाई सालों तक अपना प्रभाव रखती हैं। अगर फिर भी उपाय नहीं किया तो पाँच सालों तक, अगर फिर भी नहीं किया तो साढ़े सात सालों तक फिर अपनी चपेट में ले लेते हैं और जीवन को बर्बाद के कगार पे छोड़ देती है। तब छोड़ देती है, जब पूरा बर्बाद हो जाता है तब ये रेखाएँ निकल जाती हैं, फिर इनका काम नहीं होता कुछ, ये रेखाएँ निकल जाती हैं। ये होता है आपका नज़र दोष। और ज़्यादातर ये नज़र दोष तब लगता है जब व्यक्ति कभी ऊंचाइयों पे रहता है, तो कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ये सोचते हैं कि यार देखो हम इन्हीं के साथ थे, हम इनसे बड़े थे, आज हम यहाँ हैं और ये व्यक्ति जो है कहाँ पहुँच गया है, इसके पास अचानक आया कैसे ये चीज़ें, इसकी बुद्धि ऐसी कैसे हो गई। कुछ इस प्रकार की चीज़ें होती हैं, कुछ अलग प्रकार की चीज़ें होती हैं, कुछ वास्तु का दोष हो जाता है। कहीं ना कहीं ये नेगेटिव ऊर्जा जो है आ जाती हैं और अपना बहुत बड़ा प्रभाव देती हैं। वर्तमान में ये नेगेटिव ऊर्जा अगर हट जाए तो किसी रेखा को, किसी ग्रह को मजबूत करने की कोई आवश्यकता नहीं है, स्वयं मजबूत हो जाएंगी। देखिएगा, मैं 11 दिन तक का इसका उपाय दूंगा, आपको एक वैज्ञानिक और एक प्राकृतिक उपाय दूंगा। आप बहुत सरलता से उस उपाय को करिएगा, निश्चित तौर पे जो है ये नेगेटिव ऊर्जा हट जाएगी और आपके काम कहीं ना कहीं आंशिक रूप से बनना शुरू हो जाएंगे। और उसके बाद आपको ध्यान और योग क्रियाएं दूंगा, बहुत बड़ी पूजा पाठ की जरूरत नहीं है। ध्यान और योग क्रियाएं दूंगा, सूर्य क्रिया दूंगा, उसको जरूर कर लीजिएगा। पाँच पाँच मिनट प्रत्येक दिन अपने जीवन में उसको बिठा लीजिएगा और उसी हिसाब से कर लीजिएगा। निश्चित तौर पे बेहतरीन से बेहतरीन परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। थोड़ा समय लग सकता है लेकिन परिणाम बहुत सुंदर आएंगे। और आप हो सकता है काम ये अगर सही रहा, जिस प्रकार से आपका अंगूठा बता रहा है, ये समय आ गया है जिस प्रकार से, अगर अंगूठे ने प्रभाव ज़्यादा दे दिया तो नेगेटिव ऊर्जा का उपाय करते करते ही आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे। तो बहुत बड़ी चिंता नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ आपकी हथेली में करियर और धन की रेखा का अपूर्ण होना और हथेली में नेगेटिव ऊर्जा का होना यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हाँ, अगर आप पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो ये ज़्यादा आपको फलदायी नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। तो आप अभी करिएगा, लेकिन अपने मन में ये विचार रख लीजिएगा कि यार मैंने आगे जो है अपना इंडिविजुअल काम करना है, अपना व्यापार करना है, या कोई भी काम जो है अपना करना है, तभी आपके जीवन में वो फलत्व स्थिति में आएगा। अब थोड़ा सा जो है आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण किया जाए कि आपकी हथेली क्या बता रही है। मुख्य मुख्य चीजें हमने बता दिया है। यहाँ पे आपकी हथेली में तीन रेखाएं साफ सुथरी जो है यहाँ पे मणिबंध की रेखाएं दिखाई दे रही है। स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा जो है जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, प्रथम रेखा कह रही है कि थोड़ा सा हल्का सावधान रहे, क्योंकि कहीं ना कहीं जो है थोड़ी पीठ का दर्द, घुटने का दर्द और कमर की दर्द की प्रॉब्लम यहाँ पे रह सकती है, या पेट की, या आपकी आंखों में थोड़ा सा चश्मा वगैरह लगना, इस चीज़ की प्रॉब्लम रह सकती है। इसके लिए योगा प्राणायाम जरूर करें। इस चीज़ की समस्या पैंतालीसवें वर्ष से कहीं ना कहीं आने की संभावना यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो ये चीज़ें हट जाती हैं अगर योग और प्राणायाम जो व्यायाम होता है उस तरह से व्यक्ति करता है तो ये चीज़ें हट जाएंगी। दूसरी है आपकी संपत्ति की रेखा।
संपत्ति की रेखा धीरे धीरे मजबूती की ओर आ रही है। और अगर भाग्य रेखा में कोई दोष है तो ये संपत्ति की रेखा उस दोषों का हरण कर रही है। तो यहाँ पे भाग्य रेखा का दोषित होना बहुत गंभीर परिणाम नहीं है, क्योंकि आपकी मणिबंध में संपत्ति की रेखा अच्छे भाव में आ रही है तो कहीं ना कहीं धन के योग अब बन रहे हैं। तीसरी रेखा है सुख रेखा। सुख रेखा भी आपकी जो है अच्छी खासी स्थिति में आ रही है। तो ये बता रही है कि अभी तक आपने जो संघर्ष किया है, जो आपने जो है उतार चढ़ाव झेला है, कहीं ना कहीं अब समय आ गया है कि उसका सुख का आप भोग करें, और ये निश्चित है। लेकिन आपकी हथेली में जो ये नेगेटिव ऊर्जा है, इसी ने आपके चारों रास्ते बंद कर लिए हैं और ये छटपटा रहे हैं, लेकिन आप जो है रास्ता नहीं मिल रहा है इससे बाहर निकलने के लिए। यही घूम रहे हैं, यही उलझ रहे हैं, चीज़ें वहीं से स्टार्ट होती है, वहीं पे ख़त्म हो जाती है, वहीं से शुरू होती है, वहीं पे एक चक्की की तरह, लेकिन वो बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिलता है। उनको जो है धन घूमता रहेगा, घूमता रहेगा चारों तरफ, फिर बाहर जा, चला जाएगा, लेकिन आपके घर के अंदर नहीं आएगा। उसका कारण आपकी हथेली में नेगेटिव ऊर्जा है। आप एक काम जरूर करिएगा, अपने घर में सबकी हथेली में देखिएगा, अगर सबकी हथेलियों में जाल बन रहा है तो कहीं ना कहीं जो है या तो वो नेगेटिव ऊर्जा सब पे है, घर के अंदर घुसी हुई है, या तो कहीं ना कहीं जो है वास्तु दोष वहाँ पे दिखाई दे रहा है, <coughs> या तो जो है कुछ जो है काल सर्पयोग का आंशिक रूप से जो है प्रभाव है। अगर केवल आपकी हथेली में है तो आपकी हथेली में ये केवल और केवल नेगेटिव ऊर्जा है, नजर दोष है, इसका उपाय मैं दे रहा हूँ। लेकिन सबकी है तो आप मुझे फ़ोन करिएगा, मैं उस हिसाब से जो है आपको बताऊंगा। अभी जो उपाय दे रहा हूँ केवल नेगेटिव ऊर्जा का दे रहा हूँ, योग और ध्यान क्रिया का दे रहा हूँ, जो रास्ता खोल दे तुरंत और काम बनने शुरू हो जाए, जैसा आपका अंगूठा कह रहा है। अब यहाँ पे देखते हैं आपकी ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएं आपके अंदर अच्छे खासे रूप में है, परोपकार की भावना भी आपके अंदर है और कहीं ना कहीं दयालुता का स्वभाव भी है और ईश्वर में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व भी यहाँ पे आपके हथेली में दिखाई दे रहा है। ये भी अच्छी चीज़ है। बीच वाली उंगली के बारे में मैंने बता दिया है। यहाँ पे रिंग फिंगर को देखें, ये भी पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। ये बता रही है कि व्यक्ति के अंदर वर्तमान समय में नेम और फेम मानी यश पाने की जो इच्छा है वो प्रबल रूप लेती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये अच्छी चीज यहाँ पे दिख रही है। अब यहाँ पे देखें तो आपकी जो है कहीं ना कहीं ये उंगली बड़ी दिखाई दे रही है बृहस्पति की, इस उंगली से थोड़ा बड़ी है लेकिन इससे छोटी है, मिडिल फिंगर से छोटी है। ये बहुत श्रेष्ठ अवस्था कही जाती है क्योंकि ये उंगली जो है गुरु पर्वत देवगुरु आचार्य बृहस्पति के ऊपर बन रही है। ये निश्चित है आपके अंदर कार्यकुशलता के गुण हैं और ये उंगली जो है उसको दे रही है। मानी आचार्य बृहस्पति जी, भगवान बृहस्पति जी जो देवताओं के गुरु हैं, आपके इष्ट ग्रह हैं, ये आपके अंदर कार्यकुशलता के गुण बहुत अच्छे रूप में दे रहे हैं। आप कार्यकुशल हैं, व्यवहारिक हैं, लेकिन कहीं ना कहीं स्वाभिमानी भी हैं, ये उंगली देती है। और स्वाभिमानी के साथ साथ औरों पर शासन करने की इच्छा प्रबल रूप से रह सकती है, क्योंकि लीडरशिप के गुणों को ये देती हुई दिखाई दे रही है। तो उंगली जो है आपकी बृहस्पति की बहुत श्रेष्ठ है और आपके इष्ट देव भी, सॉरी इष्ट ग्रह भी आचार्य बृहस्पति जी हैं। और जब आचार्य बृहस्पति किसी के इष्ट ग्रह होते हैं तो भगवान विष्णु, श्री कृष्ण, चाहे नरसिंह भगवान हो, कोई भी हो, विष्णु का जो भी रूप हो या स्वयं विष्णु हो, आपके इष्ट देव हैं। अगर आप जितना इनके शरणागति जाएंगे, जीवन में उतनी जो है अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। इस चीज का और ये संकेत कर रही है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखते हैं, सबसे छोटी उंगली आपकी सीधी खड़ी है लेकिन इसके पहले पौरवे तक नहीं पहुंच पा रही है। तो ऐसे में मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में थोड़ी सी जो है ये कमी को देती है। आपको यहाँ तक कहीं ना कहीं जो है नाखून बढ़ाने हैं, इस बात की ओर जो है ये इशारा कर रही है कि आपको जो है नाखून बढ़ाने की यहाँ पे आवश्यकता है। यहाँ पे हमने सब कुछ देख लिया। अब आपकी जो है हृदय की लकीर को देखें तो ये सीधा सीधा कहीं ना कहीं आचार्य बृहस्पति से युक्ति बना रही है। ये भी अपने आप में अत्यंत श्रेष्ठ है। केवल अपने या अपने परिवार के स्वार्थ के लिए सोचने वाला व्यक्तित्व नहीं है आपका, सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व है। बुद्धिमान है, विद्वान है, तेजस्वी है, हृदय से प्रेम करने वाला व्यक्तित्व आपका है और प्रेम का के मामले में सर्वश्रेष्ठ है। अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व यहाँ पे दिखाई दे रहा है। स्वाभिमानी है और स्वाभिमान में कभी-कभी अभिमान का पुट भी आ जाता है, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं है। हाँ देखिएगा, जब आपकी हथेली से ये नेगेटिव ऊर्जा खत्म हो जाएगी और जिस तरह से अंगूठा आपका कह रहा है कि समय आ गया है डेवलपमेंट पाने का, समय आ गया है वर्चस्व पाने का, समय आ गया है धन पाने का, तो निश्चित रूप से ये योग भी बहुत अच्छा बन रहा है। व्यापार करके हो, नौकरी करके हो, कोई और काम करके हो, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे, ये निश्चित यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
मस्तिष्क रेखा के बारे में हमने पहले बता दिया है। यहाँ पे जीवन रेखा भी पूरी तरह से इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है। जीवन में एक तो केयरिंग व्यक्तित्व है आपका, अपने परिवार के प्रति समर्पण की भावना है, बहुत केयर करने वाला व्यक्तित्व है। कहीं ना कहीं जीवन में लगातार जो है यहाँ पे प्रगति दिखाई दे रही है और धन के मामले में ये अच्छा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हाँ, करियर और धन की रेखा का मैंने ये बता दिया है। एक तो जो है जीवन काल के अड़तालीसवें वर्ष में ये सूर्य से युक्त बना रही है राहु की रेखा। अड़तालीस से लेके चौवन वर्ष के बीच में जो है अपने कामों को बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे आप, अगर एक्चुअल तरीके से आप मेहनत करते रहे, ध्यान देते रहे, तो निश्चित रूप से 48 से लेके चौवन वर्ष के बीच में स्वर्णिम खंड आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कार्यों में बहुत बड़ा विस्तार होगा, कहीं ना कहीं धन के मामले में, कहीं ना कहीं अपने यश और कीर्ति के मामले में, अपने कामों को बढ़ाने के मामले में आप जो है आपको जो है बहुत बड़ा सहयोग मिलेगा। वहीं अगर देखा जाए तो एक रेखा जो है पैंतालीसवें वर्ष में बुध से युक्त बना रही है, बुध के गुणों में वृद्धि करती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो जब ये बुध के गुणों में वृद्धि करती है तो अपार सफलता व्यापार में देती है। कहीं ना कहीं धन के मामले में दो स्रोतों से जो है धन आना शुरू हो जाता है, एक से अधिक स्रोतों से। तो इस और भी ये इशारा कर रहा है। एक रेखा फिलहाल यहाँ जारी है, लेकिन ये वर्तमान समय को दिखा रही है। कहीं ना कहीं कदम कदम पर मुश्किलों का सामना आपको करना पड़ रहा है, हर जगह उतार चढ़ाव झेलना पड़ रहा है, चाहे रोटी रोजी का मामला हो, चाहे रोजगार का मामला हो, चाहे जो है धन का मामला हो, चाहे और चीज़ों का मामला हो, कहीं ना कहीं जो है उतार चढ़ाव झेलना पड़ रहा है। एक रेखा ये है आपकी, ये बहुत सुंदर रेखा है, लेकिन इसको नाड़ी रेखाएं काट रही हैं और जब इसको नाड़ी रेखाएं काटती हैं तो इसके प्रभाव को नष्ट करती हैं। यहाँ पे डिब्बे भी बने हुए हैं और यहाँ पे जो है ये रेखा भी है। अगर देखिएगा ये रेखा भी साफ सुथरी होती है ये वाली, और ये रेखाएं बाहर न जाती होती, केवल यहाँ पे डिब्बा बनाती और ये रेखा पूर्ण शनि पे आ जाती, तो ये एक बहुत सुंदर योग बनाती है। क्या योग बनाती है? ऐसे व्यक्ति रियल इस्टेट या जमीन संबंधी, बिल्डर संबंधी, मकानों को बेचने संबंधी ऐसे कामों में जो है मनी शून्य से उठकर और अंतिम छोर को प्राप्त करते हैं। बहुत बड़ी सफलता, अथाह सफलता को प्राप्त करते हैं। एक लग्जरियस लाइफ जीने वाले व्यक्ति होते हैं। करोड़ों अरबों कमाने वाला व्यक्ति होता है। एक अगर ऐसा व्यक्ति जो है उस प्रकार के रियल इस्टेट विक्रेता होते हैं, प्रॉपर्टी डीलर होते हैं, जो करोड़ों वाली जो है संपत्ति का आदान प्रदान करते हैं, कईयों करोड़ों वाले, और उसमें बहुत बड़ा लाभ ऐसे लोगों को होता है। लेकिन यहाँ पे ये योग बना रहे हैं, लेकिन आधा अधूरा, माने पूर्ण योग नहीं बन रहा है। कहीं ना कहीं जो है ये रेखा है, ये रेखा बहुत अच्छी है। ये रेखा होती है तो ऐसे लोगों को दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलता है। ईश्वर की कृपा इनके ऊपर बहुत अच्छी होती है। दूसरा, ये रेखा इंगित करती है कि आप में अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि है, लेकिन उस प्रतिभा और उस बुद्धि का ये रेखाएँ हरण कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं नाड़ी रेखाएँ उसको सफल नहीं होने दे रही हैं। आपके अंदर सोचने समझने की शक्ति विशेष रूप से ये रेखा दे रही है, मंगल की रेखा। मंगल कारक ही जमीन का है, बुद्धि का है, विवेक का है, लेकिन उस सोचने समझने के बाद भी ये नाड़ी रेखाएँ उसका हरण कर रहे हैं। ऐसा भी व्यक्तित्व है कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। और ज़्यादातर ऐसे जातक जीवन काल में कोई एक उद्देश्य लेकर आगे बढ़ते हैं और जब तक उस लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक ऐसे जातक विश्राम नहीं लेते हैं। लेकिन वो लक्ष्य पास आते आते जो है पहुँच नहीं पा रहे हैं, कहीं ना कहीं बीच में कोई ना कोई जो है अड़चन जरूर आ रही है। वैसे आपका व्यक्तित्व आने वाले समय में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है। हाँ, निश्चित रूप से अड़तालीसवें से लेकर चौवन वर्ष के बीच में अच्छा समय आपका आ रहा है। फिर छप्पन वर्ष की आयु के बाद बेहतरीन समय आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है, बेहतरीन से भी बेहतरीन। ये सब दिखा रहा है आपकी सबसे अच्छा समय जीवन का आपका छप्पन वर्ष के बाद का है, जीवन में सबसे अच्छा समय। और जो जीवन में जो है बेहतरीन समय है वो आपका अड़तालीस से चौवन वर्ष के बाद का है। और कहीं ना कहीं जो है बयालीसवें वर्ष से थोड़ा ठीक ठाक होने बैठ जाएगा, लेकिन बीच में ये नेगेटिव ऊर्जा आ गई है, तो इसको थोड़ा ठीक करना है। जब तक ये ठीक नहीं होती आपके काम तो आएँगे आपके पास, लेकिन कहीं ना कहीं उसकी पूर्णता होने में संदेह जरूर रहेगी। आर्थिक स्थिति हो, कमी रहेगी उसमें, कहीं ना कहीं कर्जे का भाव दिखाई देगा, कहीं ना कहीं मन में उलझन, चिंता बनी रहेगी, तनाव की स्थिति बनी रहेगी। तो जब तक ये नेगेटिव ऊर्जा ठीक नहीं होती है तब तक जो है सभी कामों में, सभी डेवलपमेंट में जो है ये चीज़ें गड़बड़ करती रहेंगी। तो उसके लिए जो है आपको क्या करना है, उसके लिए आपको जो है निश्चित रूप से नेगेटिव ऊर्जा का उपाय करना है जो मैं आपको दे रहा हूँ। हाँ, यहाँ पे देखेंगे आप शानदार वर्ग बनता हुआ दिखाई दे रहा है और इस पे शनि का प्रभाव पड़ रहा है। शनि पे भी जो है यहाँ पे बहुत सारे वर्ग बन रहे हैं। ये व्यक्ति के जीवन के दृष्टिकोण से अति उत्तम होता है। ऐसे व्यक्ति अगर बार बार भी मौत के मुंह में चले जाएं तो भी आश्चर्यजनक रूप से बच के निकल आते हैं। अंगूठे के नीचे का भाग देखें, इसको शुक्र का पर्वत कहते हैं। ये भौतिक सुख सुविधाओं को दिखाता है, ये आपके सुख को दिखाता है, ये आपके लग्जरियस जीवन को दिखाता है। यहाँ पे ये अच्छे रूप में है। ये कह रहा है कि आपका जो व्यक्तित्व है, आपकी जो पर्सनालिटी है वो गजब की है, तेजस्वी हैं आप, कहीं ना कहीं हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता आप में है, नई चीज़ों के प्रति रुझान है, अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना और सजना संवरना और कहीं ना कहीं जो है नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, भौतिक सुख सुविधाओं की और ज़्यादा अट्रैक्शन रहना, इस चीज़ को ये दिखा रहा है। लेकिन इसमें जालनुमा बना है तो कहीं ना कहीं वर्तमान समय में किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच भी रहे हैं, चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी उस रूप में पूर्णता नहीं आ रही है, कहीं ना कहीं अभाव की स्थिति है। दूसरी बात, अगर ये रे, रेखाएं ज़्यादा हों तो कोई ना कोई चिंता बनी रहती है, सुखों में कमी आती है, सब कुछ होते हुए भी। तो शुक्र का उपाय वही है, ध्यान और योग क्रियाएं। ऊपरी मंगल को और निम्न मंगल दोनों को देखा जाए, पराक्रम भी बहुत अच्छा है, एनर्जेटिक स्वभाव भी बना हुआ है, तो इसमें तो कोई कुछ दिखाई नहीं दे रहा, मंगल आपका बहुत अच्छा है। यहाँ पे देखें आपका बृहस्पति में शानदार वर्ग बना है और जब बृहस्पति में वर्ग बनता है तो व्यक्ति को अपने क्षेत्र में इतनी नॉलेज रहती है कि उसका व्यक्ति टीचिंग दे सके। और जो है बृहस्पति भी बहुत अच्छा है, मान सम्मान प्रतिष्ठा का कारक, धन का कारक बृहस्पति यहाँ पे अच्छे भाव में बैठे हुए हैं। आने वाले समय में जब नेगेटिव ऊर्जा आपकी हथेली से निकल जाएगी, सबसे ज़्यादा है नेगेटिव ऊर्जा नाड़ी रेखाएं, जब इनका प्रभाव खत्म हो जाएगा तो जहाँ सांसारिक सुख मिलेगा, पारिवारिक सुख और समृद्धि बहुत अच्छी मिलेगी। शनि को अगर देखा जाए, शनि ठीक रूप में बैठा है, शनि कोई गड़बड़ नहीं है आपका, चाहे जन्म कुंडली में कैसा भी हो, लेकिन हथेली में ठीक है, शनि कोई गड़बड़ नहीं कर रहा। हाँ, सूर्य में जो रेखाएं हैं वो बिल्कुल कट वगैरह बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए सूर्य पर्वत में अगर इस तरह की रेखाएं हों तो ऐसे व्यक्तियों को लोन नहीं लेना चाहिए, कर्जा नहीं लेना चाहिए। अगर कर्जा लेते भी हैं तो जिस चीज़ के लिए कर्जा लिया है उसी चीज़ में लगाएँ पैसे, नहीं तो ऐसा व्यक्ति कर्जे के तले दब जाता है और फिर उभरना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ये कामों में अड़चन का द्योतक होता है। ये आपके जो है आर्थिक स्थिति को कम करना का द्योतक होता है। आप जितनी मेहनत करते हैं, जितना परिश्रम करते हैं, उसका न तो पूरा श्रेय मिल पाता है, न पूरा क्रेडिट मिल पाता है। जो आपके अंदर योग्यता होती है, जो आपके अंदर क्वालिटी होती है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आती हैं। व्यापार कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा विस्तार नहीं मिलता है, नौकरी कर रहे हो तो कहीं ना कहीं ग्रोथ नहीं मिल पाता है। सूर्य जो है नेगेटिव ऊर्जा के कारण ही जो है यहाँ पे इस रूप में दिखाई दे रहा है। आपका बुध का बात करें, बुध भी थोड़ा सा जो है उस रूप में अनुकूल नहीं है जिस तरह से एक व्यवसाय के लिए इसे होना चाहिए। इसके लिए हरी सब्जी है, हरे फल हैं, हरी दालें हैं, उनका ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग जरूर करिएगा खाने में। और सुबह ब्रश करने के बाद खाली पेट संडे को छोड़कर कुछ दिन दो पत्ते तुलसी का सेवन जरूर करिएगा। एक चंदन की खुशबू वाला परफ्यूम आता है, नहाने के बाद तीन महीने तक अपने बदन में जरूर डालिएगा। और सुबह यथासंभव जितना हो सके एक स्थान में बैठ के बोल बोल कर गा के, मन से गा के, चाहे एक मिनट हो, एक बार बोले, लेकिन गायत्री महामंत्र का पाठ जरूर करिएगा। बोल बोल के माला नहीं जपनी है। यहाँ पे चंद्रमा देखिए, चंद्रमा आपका वास्तव में सबसे अच्छा है। चंद्रमा कोई निगेटिविटी नहीं दे रहा है, लेकिन थोड़ा सा अगर हम देखें ये वाला भाग, ये इस तरह से फूल रहा है और साथ में इसको भी निगेटिव कर रहा है आपका जो है केतु को। तो जब ये इस प्रकार करता है तो मन में तनाव की स्थिति को जन्म देता है, कहीं ना कहीं भावुकता को भी जन्म देता है, इमोशनली भी ऐसे में व्यक्ति परेशान हो जाता है और कामों में अड़चन आती है और मन अच्छा नहीं रहता है ऐसे में। कहीं ना कहीं जो है क्रिएटिविटी भी घटती है, हार्मोनल सिस्टम पर भी असर पड़ता है, नींद आने में भी दिक्कतों का सामना व्यक्ति को कहीं ना कहीं करना पड़ता है। देखिएगा, मैंने आपकी हथेली का पूर्ण रूप से विश्लेषण करके आपको बता दिया है। वैसे नेगेटिव ऊर्जा को ठीक करना है, उसके बाद समय आ गया है कि चीज़ें अच्छे होनी अभी शुरू हो जाएंगी, ये निश्चित है। लेकिन इसका बहुत ज़बरदस्त प्रभाव आपके जीवन पर पड़ रहा है। जब तक आपके हथेली से ये नेगेटिव ऊर्जा अगर नहीं हटती है, इन नाड़ी रेखाओं का प्रभाव अगर कम नहीं होता है, तो कहीं ना कहीं कामों को विस्तार मिलने वाला नहीं है। लेकिन इसका बहुत सरल उपाय होता है, योग ध्यान क्रियाएं जरूर करनी है और कुछ ही समय बाद आप देखेंगे आपके कार्यों को विस्तार मिलना शुरू हो जाएगा।
आप जो है कहीं ना कहीं संपूर्णता की तरफ जाएंगे, ये निश्चित है। लेकिन अभी जो है अड़चने यहाँ पे साफ दिखाई दे रही है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।